Okay, अब तुम सबको साथ में गाना है, ठीक है? चलो शुरू करो। मुझे किसने मारा?
हे डो, अब ज्यादा शोर मचाया तो अच्छा नहीं होगा, समझ गए ना?
हाँ, जियान तो सबके साथ ऐसा ही करता है, वो कभी नहीं सुधरेगा। तुम में से किसी को चोट तो नहीं लगी ना? चलो ठीक है, आज के लिए इतना ही काफी है।
मेरी तरफ फेंको, इधर भागो।
अरे वाह, ये सब तो यहाँ खेल रहे हैं। हे नोबिता, सुनो जरा।
रुक जाओ, तुम लोग बहुत ज्यादा शोर मचा रहे हो। क्या तुम्हें पता नहीं दूसरे लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं? शोर मचाने की बजाय तुम्हें घर जाकर अपना होमवर्क करना चाहिए। समझते ही नहीं है।
इससे क्या हुआ?
जियान ने कहा हमें अपना होमवर्क करना चाहिए। मुझे तो लगता है इसकी तबीयत खराब है, है ना नोबिता?
ये ऐसा बिहेव क्यों कर रहा है?
सुनो जयको, देखा, शोर बंद हो गया। क्या तुम्हें कोई नया आइडिया आया?
नहीं भैया।
क्या?
भैया, मुझे कोई नया आइडिया नहीं आ रहा। मुझ में टैलेंट नहीं है, मैं हार मानती हूँ।
तुम्हारा मतलब क्या है? देखो, तुम एक जीनियस हो, ये सच है जयको, और एक दिन तुम इस देश की सबसे बड़ी कार्टूनिस्ट बनोगी।
नहीं।
डेडलाइन एक्सटेंड कर दो, नहीं तो ठीक नहीं होगा।
रुक जाइए भैया, देखिए भैया, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं।
लेकिन जयको,
हम सबने मिलकर डेडलाइन डिसाइड की थी, अब मैं शिकायत नहीं कर सकती।
अच्छा ठीक है।
क्या बात है? क्या हुआ?
अगर हम शोर मचाएंगे तो जियान हमें डांटेगा।
घबराओ मत, जियान हमें तभी डांटेगा जब वो यहाँ पर होगा।
हे नोबिता,
हाँ?
सुनो जियान, अब हम शोर नहीं मचाएंगे।
हाँ, हमसे गलती हो गई, हमें माफ कर दो जियान।
मुझे तुम्हारी मदद चाहिए।
हाँ? तो जैको कॉमिक क्लब बुक में कंट्रीब्यूट कर रही है।
ये कौन सा क्लब है?
कॉमिक बुक्स के फैंस मिलकर अपनी खुद की एक बुक क्रिएट कर रहे हैं नोबिता। क्यों है ना?
हाँ, सबको इंतजार है कि इस बार जैको क्या करेगी।
उसकी कॉमिक्स काफी इंटरेस्टिंग होती है, क्यों है ना?
हाँ,
लेकिन पता नहीं जैको को क्या हो गया है, उसने अभी तक कुछ भी ड्रॉ नहीं किया।
कुछ भी नहीं।
अब क्या होगा?
उसके पास एक बहुत अच्छी स्टोरी का आइडिया है। ये एंशिएंट इजिप्ट की एक ट्रेजिक लव स्टोरी है नोबिता।
सच में?
ये तो बहुत अच्छा आइडिया है जियान।
मेन कैरेक्टर एक किंग है जिसका आखिरी नाम रामेन या आमेन है।
क्या इजिप्ट का किंग रामेन? लेकिन रामेन तो चाइना से था ना?
मैं समझ गया, जरूर ये किंग तूतनखामेन होगा जियान।
हाँ, ये वही है, किंग तूतनखामेन। कैरेक्टर्स ड्रॉ करने के लिए उसे कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए। वो कैसे रहते थे, क्या पहनते थे।
तो हम क्या कर सकते हैं?
क्या तुम अपनी टाइम मशीन की मदद से एंशिएंट इजिप्ट जा सकते हो और उसके लिए कुछ फोटोज खींचकर ला सकते हो?
कुछ फोटोज खींच लाएं?
क्या तुम्हें लगता है ये इतना आसान है?
तुम मुझे मना कर रहे हो?
भागो!
रुक जाओ।
तुम बहुत सेल्फिश हो गए हो।
समझ गया। दरअसल मैं जैको को ऐसी हालत में नहीं देख सकता। मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज मेरी मदद करो।
हमें उसकी मदद करनी चाहिए doraemon.
हाँ, सही कहा।
काम हो गया जियान।
हाँ, thank you, thank you. जैको, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ। देखो, मेरे हाथ में एंशिएंट इजिप्ट की कितनी सारी फोटोज हैं। अरे जैको, बात क्या है? क्या तुम्हें खुशी नहीं हुई? देखो।
इस तरह शोर मत मचाइए, मैं एक नए आइडिया पर काम कर रही हूँ भैया, आप मुझे डिस्टर्ब मत कीजिए।
एक नया आइडिया? और वो क्या है?
मैं इजिप्शियन स्टोरी पर नहीं सोच पाई, तो मैं अब मिडिल एजेस के यूरोप के बारे में सोच रही हूँ।
क्या कहा, मिडिल एजेस? तो क्या अब तुम्हें इनकी जरूरत नहीं है?
ओह, मुझे कोई आइडिया नहीं आ रहा है। मुझे स्टोरी चाहिए किंग आर्थर और राउंड टेबल की नाइट्स की जैसी।
किंग अर्थ और the round night, मैं समझ गया।
ये लो मिडिल एजेस के यूरोप की फोटोज।
बहुत अच्छे नोबिता।
और हाँ, इन्हें Knights of the Round Table कहते हैं जियान।
समझ गया, thank you table. जैको, मुझे राउंड नाइट्स की फोटोज मिल गई हैं। अरे वो यहाँ तो नहीं है। आखिर जैको चली कहाँ गई? तुम कहाँ हो? तुम यहाँ पर क्या कर रही हो?
भैया, अब मैंने एक नया आइडिया सोच लिया है।
तुमने नाइट्स ऑफ राउंड अनियन का आइडिया छोड़ दिया, तो अब तुम्हें ये फोटोज नहीं चाहिए। तो अब तुम्हें कहाँ की फोटोज चाहिए, अमेरिका या चाइना?
आप जाइए यहाँ से।
हाँ?
मैं चाहती हूँ कि आप मुझे अकेला छोड़ दें, मेरे लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस जाइए यहाँ से। मुझे एक ऐसी जगह चाहिए जहाँ मैं आराम से बैठकर ड्रॉ कर सकूं। अब मैं क्या करूं?
लेकिन ये सब मैं तुम्हारे लिए ही कर रहा था। समझा, अब मैं ऐसा नहीं करूंगा।
एक ऐसी जगह जहाँ तुम ना हो जियान।
हाँ,
मैं ये अच्छी तरह समझ सकता हूँ जैको कैसा फील कर रही होगी।
क्या तुम कुछ नहीं कर सकते? अगर मैं ये सोच भी लूं कि मैं उसे अकेला छोड़ दूंगा तो भी मैं बार बार उसके रूम में झांकता रहूंगा। doraemon, क्या तुम दोनों किसी ऐसी जगह को जानते हो जहां मैं जैको को परेशान ना कर सकूं? बोलो।
मैं समझ गया, ये ठीक रहेगा। The tin room. इस बटन को प्रेस करते ही ये एक आदमी के रहने लायक रूम बन जाएगा। इसमें बैठकर जैको अपना काम कर सकती है।
रुको, क्या तुम दोनों जाकर जैको को ये बात समझा सकते हो?
पर क्यों?
अगर मैं गया तो वो कहेगी मैं उसे परेशान कर रहा हूँ। प्लीज मान जाओ।
ठीक है।
चले doraemon,
हम अभी जाते हैं।
ये हम पर छोड़ दो।
तुम कितने अच्छे हो।
देखो, इसका ढक्कन तब तक नहीं खुलेगा जब तक तुम्हारा काम पूरा नहीं हो जाता जैको।
सच में?
इसके अंदर टाइम अलग स्पीड पर चलता है। इसमें बिताया गया एक पूरा दिन बाहर के सिर्फ 1 घंटे के बराबर होता है।
तो अगर मैं अंदर 3 दिन बिताऊंगी तो बाहर सिर्फ 3 घंटे ही बीतेंगे।
हाँ, सही कहा।
ये तो कमाल का रूम है।
ये फोर्थ डायमेंशनल रूम है। अपनी जरूरत की सारी चीजें तुम्हें यहाँ मिल जाएंगी जैको। अगर तुम्हें भूख लगे तो रेफ्रिजरेटर से कुछ निकाल लेना।
समझ गई।
हाँ?
ठीक है, all the best.
Thank you.
क्या हुआ?
वो खुश है, अब तुम्हें उसे डिस्टर्ब नहीं करना है।
समझ गया। कोई आवाज नहीं आ रही। क्या वो ठीक है? जैको, बेस्ट ऑफ लक। जब तक काम पूरा नहीं होगा मैं यहीं रहूंगा।
चलकर देखता हूँ कि जैको ने क्या ड्रॉ किया होगा। जैको!
हाँ? हे जैको, मोटियो तुमसे मिलने आया है। क्या मैं उसे वापस भेज दूं? हाँ? अरे ये तो खुला हुआ है। इसने काम पूरा कर लिया। लगता है आज ये बहुत थक गई है। तुम आराम से रेस्ट करो जैको, मैं ये जाकर मोटियो को दे दूंगा।
क्या उसने पूरा कर लिया? जरा मुझे दिखाओ जियान।
हाँ, अगर फिर से इसने कुछ ऐसा वैसा कहा तो आज ये मुझसे नहीं बचेगा।
Big brother, ये तो एक बड़ा कॉमन सा टॉपिक है। एक ऐसा लड़का जिसे दूसरे लोग पसंद नहीं करते और जो अपनी छोटी बहन की मुसीबतें बढ़ाता रहता है।
हाँ?
मुझे इस बहन के लिए बहुत दुख है। ऐसे भाई से तो कोई भी दूर रहना पसंद करेगा।
जैको ने काम कर लिया होगा।
पता नहीं। देखो यहाँ तो मोतियों भी है।
तुमने सही कहा।
उसने काम पूरा कर लिया।
हे जियान। हाँ?
Nobita, Doraemon.
हाँ?
हाँ,
अरे तुम रो क्यों रहे हो?
ये एक कमाल की स्टोरी है।
हाँ?
जैको ने कमाल कर दिया।
क्या सच में?
इस कहानी में एक लड़का है जो अपनी बहन से बहुत प्यार करता है, लेकिन उसे हमेशा मुश्किल में डाल देता है। वो अपनी बहन के लिए हमेशा मुश्किलें खड़ी करता है।
वो कहती है कि वो अपने भाई से बहुत प्यार करती है।
हाँ? एक प्यारी छोटी बहन।
और किसी भी काम ना आने वाला भाई।
आप इतना शोर क्यों मचा रहे हैं?
जैको,
मैं थक गई हूँ, मुझे थोड़ी देर सोने दीजिए प्लीज।
सॉरी, मुझे माफ कर दो। अब मैं कभी तुम्हें परेशान नहीं करूंगा जैको।
भैया नहीं।